देश विदेश की सच्ची खबर सच के साथ आप देख रहे हैं नैशनल इंडिया न्यूज उत्रकंड में चावल की पैदवार बढ़ाने में एक महत्वपुन प्रियासमी शबाना सेड्स ने फुल पेज नमक तकनिकी पेश किया भारत के राज्यों के हजारों चावल किसानों को इस नई तकनिक से आने वाले समय में पैदवार में वरिधी के साथ-साथ भूजल के उपर उपयोग में 30% तक की कमी आती है इसके लांचिंग के शुब असर पर किसानों को वैग्यानिक ज्यान और समधानों से शिशक्त बनाने के लिए विशेश भी लूंच किया गया CEO अजे राना निकाहा, फूल पेज कॉपिंग सल्यूशन और फूल पेज अब खर्पतार प्रभंदन जैसे में एहत्पुन चिनोत्या का समधान करके चावल की खेती में क्रांती लेगा और इससे किसानों के आयम में वरिधी होगी जिससे कि किसान सीधी बुआई से धान की खेती कर सकते हैं धान की खेती भारत वर्ष में हजारों साल से हो रही है और लेकिन जायतर किसान धान की खेती रोपाई विधी से करते हैं रोपाई विधी में बहुत खर्चा होता है, रोपाई विधी के लिए लेबर बहुत लगती है और पानी बहुत लगता है बाहर के देशों में अमेरिका, ब्राजील, इंट सब देशों में बहुत पहले से 20 साल से टेकनलोजी है कि धान की सीधी बुआई कर सके तो वही टेकनलोजी जो अमेरिका और ब्राजील के किसानों को अपलग थी सावाना सीड्स भारत के किसानों के लिए लेके आई है फुल पेज सवा 134 और फुल पेज सवा 127 धान की ऐसी किसमें जो की किसान सीधी बुआई से धान की खेती कर सकता है और मजदूरी का खर्च बचा सकता है और पानी की बचत कर सकता है और जो वातावरन को प्रदूशित करने वाली गैस है मीथेन उनका उत्सरजन भी कम कर सकता है ये धान के लिए एक नई क्रांती कारी टेकनीक है जिसका फाइदा बाहर के किसान उठाते आए हैं लेकिन अब तराई और भारत वर्ष के अन्य राज्यों में भी ये टेकनीक उपलब्ध होगी अब याद देखें किसान जो सीधी बुआई जिसको अंगरेजी में बोलते हैं direct ceded rise किसान भारत का इस technology के बारे में जानता है ऐसा नहीं कि उनको जानकारी नहीं है लेकिन किसान इस टेकनलोजी से धान की खेती नहीं कर पा रहा था उसके दो मुख्य कारण थे एक तो क्या होता है कि जब हम सीधी बुआई करते हैं खेत में गर्मी के दिनों में गर्मी तो बहुत जाद होती है तब 35-40 डिग्री टंपरेचर रहता है सीधी बुआई में किसान बोलता है कि मेरा अंकुरन अच्छा नहीं होता और बाद में फसल में खर्पतवार की बहुत बड़ी समस्या होती है तो किसानों ने बताया कि यह समस्या सीधी बुआई में होती है अगर इसका समाधान हो सके हमने उसी का समाधान इस फुल पेस्ट टेकनलोजी में दिया है और किसानों के खेतों में हमने यहीं पे तराई के इलाके में करीब 50 किसानों के यहां इसके डिमोंस्रेशन दिये थे एक एक कड़के पिछले तीन सालों से कर रहे हैं किसानों को उससे पूरा खर्पत्वा नियंतरन होता है तो किसान की जो दो मुखी समस्या थी उसका समाधान इस टेकनलोजी से है अब जादे से जादे किसान सीधी बुवाई से धान की खेति कर पाएंगे